हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका संकल्प स्टडी पॉइंट में। तो दोस्तों, आज हम करंट अफेयर्स पार्ट टू लेके आ चुके हैं। इससे पहले हमने उत्तराखंड करंट अफेयर की एक क्लास कर चुके हैं, जिसमें लगभग जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते थे हमने आपके सामने डिस्कस किया। उसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो इससे पहले एग्जाम में आ चुके हैं और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोग पहले उस सीरीज़ को देखें, उसके बाद जाके फिर इस सीरीज़ में विजिट करें, क्योंकि जनवरी माह के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे हमने उस सीरीज़ में कंप्लीट कर चुके हैं। ये हमारे फरवरी माह का सीरीज़ आ रहा है अभी करंट अफेयर का, जिसमें जितने भी फरवरी माह से रिलेटेड क्वेश्चन है करंट अफेयर के हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ठीक है, आज का सीरीज़ देखते हैं। अच्छा, पहला क्वेश्चन है, दिल्ली में आयोजित हुई पर्वतीय शिखर सम्मेलन में उत्तराखंड के किस पर्यटक स्थल को बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन अवार्ड दिया गया? अच्छा ठीक है, ये हमारे पर्वतीय शिखर सम्मेलन का आयोजन दिल्ली में हुआ था। पहला क्वेश्चन तो ये बन गया है कि हाल ही में पर्वतीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में हुआ था, तो दिल्ली में हुआ है। दूसरी चीज़ ध्यान दीजिएगा, उसमें बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन अवार्ड किसे दिया गया है, तो हमारे मुंशियारी को दिया गया है। अच्छा, मुंशियारी कहाँ पड़ता है, तो ये मुंशियारी पिथौरागढ़ वाले मुंशियारी को दिया गया दोस्तों। अच्छा, मुंशियारी पिथौरागढ़ में है। अच्छा, पिथौरागढ़ का ही एक तहसील है मुंशियारी। मुंशियारी को बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन अवार्ड दिया गया। अच्छा, बेस्ट डेस्टिनेशन टूरिज्म जो अवार्ड है ये किसे दिया गया, तो जो हमारे उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री हैं दोस्तों, वो अभी सतपाल महाराज जी हैं। अच्छा, सतपाल महाराज जी को ये बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया, जो मुंशियारी के लिए दिया गया था। अच्छा, फिर बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। उत्तराखंड सरकार द्वारा मिलेट मिशन योजना का शुभारंभ कब किया गया? अच्छा, मिलेट मिशन योजना का शुभारंभ 16 farwari 2023 को करा गया था। अच्छा, इस मिलेट मिशन योजना में जो हमारे पारंपरिक अनाज हैं हमारे, जैसे हमारे मडुआ हो गया दोस्तों, मडुआ हो गया, और दूसरा हमारा झंगोरा है, झंगोरा है, इनके उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए अभी हाल में उत्तराखंड सरकार ने मिलेट मिशन योजना का शुभारंभ किया गया है, जो हमारा 16 farwari 2023 से संबंधित है। अच्छा, आप लोग ये डेट भी इम्पोर्टेंट है, डेट को याद कीजिएगा कि उत्तराखंड के अधिकतर एग्जामों में डेट सहित पूछता है। तो 16 farwari 2023 को उत्तराखंड सरकार द्वारा मिलेट मिशन योजना का शुभारंभ किया गया है। अच्छा, फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन। फिर देखिए, मुख्यमंत्री अंत्योदय निःशुल्क गैस रिफिल योजना का संबंध उत्तराखंड के किस जनपद से किया गया? अच्छा ठीक है, जिसमें आप देखिए दोस्तों, उत्तराखंड में जो अंत्योदय परिवार हैं, जो गरीबी रेखा से नीचे के जो परिवार हैं, उनको एक वर्ष में तीन गैस के सिलेंडर फ्री दी जाएंगी। अच्छा, ये योजना उत्तराखंड के किस जनपद से अगर शुरू करी गई है, तो दोस्तों ये हमारी पौड़ी गढ़वाल से शुरू करी गई है।
अच्छा, फिर बात करते हैं खेलो इंडिया गेम्स 2023 में उत्तराखंड को कितने पदक मिले। अच्छा, खेलो इंडिया गेम का जो आयोजन है ये किस राज्य में करा गया था? ये दोस्तों मध्य प्रदेश में किया गया था। अच्छा, मध्य प्रदेश में किया गया था। उत्तराखंड ने इसमें सात पदक जीते। अच्छा, इस खेलो इंडिया गेम्स 2023 में प्रथम स्थान किसका रहा? तो प्रथम स्थान दोस्तों महाराष्ट्र का रहा था। अच्छा, महाराष्ट्र को कितने पदक मिले? तो महाराष्ट्र को एक सौ इकसठ पदक मिले। ठीक हो गया। अच्छा, पहला स्थान इसमें महाराष्ट्र का था और दूसरा स्थान दोस्तों इसमें हरियाणा का था। अच्छा, हरियाणा को कितने पदक मिले? तो हरियाणा को 128 पदक मिले। अगर बात उत्तराखंड की करेगा तो उत्तराखंड को हमारे सात पदक मिले। अच्छा, फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन। अच्छा देखिए, ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस का शुभारंभ उत्तराखंड के किस शहर में किया गया? अच्छा, ये क्वेश्चन इससे पहले फॉरेस्ट गार्ड में आ चुका है। ठीक हो गया, तो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। यूकेपीएससी लगभग क्वेश्चनों को रिपीट करता है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि क्या पता दोबारा ये क्वेश्चन देखने को मिले। तो देखिए, क्योंकि अभी वीडियो वीडियो वाले जो क्वेश्चन पेपर बनेंगे उनमें ये क्वेश्चन नहीं छपे हैं, तो उसमें छपने के अधिकतर चांस रहेंगे। तो देखिए, ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस का शुभारंभ उत्तराखंड के किस शहर में किया गया? तो दोस्तों देहरादून में किया गया। अच्छा, देहरादून में इसका शुभारंभ किया गया। तो देखिए, इसका जो शुभारंभ किया गया दोस्तों वो 10 farwari 2023 को किया गया। कब किया गया? 10 farwari 2023 को किया गया। अच्छा, 10 farwari 2023 को इसकी शुभारंभ किया गया। अच्छा, इसमें हुआ क्या दोस्तों, अब देखिए उत्तराखंड के जो गांव हैं उन गांवों में समुचित विकास के लिए, ठीक हो गया, उत्तराखंड के गांवों में समुचित विकास करने के लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया जो हमारा 10 farwari 2023 से संबंधित है। उत्तराखंड विज्ञान कांग्रेस का शुभारंभ जो देहरादून में किया गया। अच्छा, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड में सगंध फसल उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? अच्छा दोस्तों, ये हमारा सेलाकुई पर किया गया। अच्छा, सेलाकुई कहाँ पर पड़ता है हमारा? सेलाकुई देहरादून में पड़ता है। अच्छा, देहरादून के अंदर सेलाकुई पड़ता है, जहाँ पर अभी क्या करा गया है हमारा सगंध फसल उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन। अच्छा, तो देखिए जो हमारे सगंध फसल उत्कृष्टता केंद्र था, इसमें किन फसलों को के उत्पादन को ज़्यादा बढ़ावा दिया गया? तो देखिए दोस्तों, एक तो हमारा दालचीनी है, एक हमारा दालचीनी हो गया, और दालचीनी के बाद जो दूसरा है दोस्तों वो हमारा तिमूर है। दूसरा हमारा क्या हो गया? दूसरा हमारा जो तिमूर है, इन दोनों ही जो फसल हैं, इन फसलों के उत्पादन के लिए उत्कृष्टता केंद्र का जो उद्घाटन किया गया है वो हमारा देहरादून के सेलाकुई में किया गया है। दोस्तों आप इन दोनों को भी ध्यान दीजिएगा, दालचीनी और तिमूर को, क्योंकि किन फसलों के उत्पादन के लिए भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप लोग इन चीज़ों का भी विशेष ध्यान रखेंगे। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमृत सरोवर योजना लागू करने वाला उत्तराखंड कौन से नंबर का राज्य बना है? अच्छा ठीक है, अमृत सरोवर जो हमारे लागू करने वाले राज्य हैं उसमें जो प्रथम स्थान है दोस्तों हमारा उत्तर प्रदेश का है। अच्छा, प्रथम उत्तर प्रदेश का स्थान है। उसके बाद अगर दूसरी बात करेंगे तो दूसरे नंबर में हमारा जम्मू एंड कश्मीर आता है। अच्छा, तीसरे नंबर पर हमारा कौन है? उत्तराखंड है। अच्छा, उत्तराखंड में कितने हमारे अमृत सरोवर बनाए जाएंगे? तो दोस्तों हमारे दस सौ बयानवे यानी कि एक हज़ार बयानवे अमृत सरोवर उत्तराखंड सरकार द्वारा बनाए जाएंगे, जिसमें उत्तराखंड की जो रैंकिंग है देश में वो थर्ड रैंकिंग पर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अच्छा देखिए, farwari 2023 में कितने लोगों को संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? अच्छा ठीक है, farwari 2023 में अभी संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार दिए गए हैं जो उत्तराखंड में चार लोगों को दिए गए हैं दोस्तों। अच्छा, कौन कौन से हैं वो? पहले देखिए, प्रोफेसर डी आर पुरोहित को दिया गया है, दूसरे हमारे रामलाल भट्ट जी को दिया गया है, तीसरे हमारे ललित पोखरिया जी को दिया गया, चौथे हमारे भूपेश जोशी जी को दिया गया। अच्छा, इसमें जो हमारे प्रोफेसर डी आर पुरोहित हैं इनका जो संबंध है हमारा वो फोल्क म्यूजिक से है। रामलाल भट्ट जी जो हैं इनका भी जो संबंध है हमारा वो भी फोल्क म्यूजिक से है। अच्छा, ललित पोखरिया जी का जो संबंध है वो हमारे डायरेक्टर से है और उसके बाद भूपेश जोशी का संबंध हमारा एक्टिंग से है। तो ठीक हो गया। अच्छा, इसमें क्वेश्चन दो तरीके से आ सकता है दोस्तों, आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा। या तो फिर संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया या फिर किस किस को दिया गया, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। अगर किस किस को दिया गया अगर क्वेश्चन आएगा तो उसमें से एक नाम मिस होगा, तीन नाम पूरे सही होंगे, आप लोग ध्यान दीजिएगा। या फिर एक नाम छोड़ के तीन अन्य नाम अलग से होंगे। तो आप लोगों को चार के चार नाम होने ज़रूरी याद हैं और चार लोगों को दिया गया ये भी पता होना ज़रूरी है। ठीक हो गया। अच्छा, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अच्छा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां पुरस्कार से उत्तराखंड के कितने व्यक्तियों को सम्मानित किया गया? अच्छा, जो हमारा उस्ताद बिस्मिल्लाह खां पुरस्कार है उससे दो व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है। पहले हमारे रेशमा शाह हैं और जो दूसरे जो व्यक्ति हैं हमारे वो हमारे कैलाश कुमार हैं। अच्छा, जो हमारे रेशमा शाह हैं इनका संबंध हमारे गढ़वाल से है और कैलाश कुमार का संबंध हमारे कुमाऊं से। अच्छा, गढ़वाल के लिए किसे दिया गया? रेशमा शाह को दिया गया और कुमाऊं के लिए पुरस्कार कैलाश कुमार जी को दिया गया। अच्छा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां पुरस्कार 2023 के ये दोनों ही हैं, रेशमा शाह और कैलाश कुमार। आप लोग इन दोनों का नाम याद रखिएगा क्योंकि अभी तक ये क्वेश्चन नहीं बना हुआ है, इसके एग्जाम में आने के अधिकतर चांसेस अभी हैं। अच्छा, फिर देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत और उज्बेकिस्तान के सेना के बीच प्रशिक्षण अभ्यास डस्टलिस 2023 का चौथा संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया? अच्छा दोस्तों, ये हमारे पिथौरागढ़ में आयोजित किया गया। अच्छा, ये हमारा भारत और उज्बेकिस्तान की सेना के बीच चौथा संस्करण था। अच्छा, ये संस्करण कब से कब तक चला? तो ये हमारा बीस फरवरी से बीस फरवरी से हमारे ये पाँच मार्च तक चला दोस्तों।
अच्छा, 20 मार्च से सॉरी 20 फरवरी से 5 मार्च के बीच हमारा ये प्रशिक्षण चालू था, अब ये ख़त्म हो चुका है। तो ये क्वेश्चन अभी 2023 के एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अच्छा, इससे पहले जितने भी जो हमारे सेनाओं के बीच युद्ध अभ्यास हुए हैं, अच्छा, उस पर हम एक अलग से वीडियो लेके आएंगे, क्योंकि अधिकतर जो हमारे अभ्यास हैं वो 2022 के एंडिंग के आसपास में हुए थे। अच्छा, 2023 में ये पहला ही था जो हमारा 2022 में हुआ था, जो फरवरी में हुआ था। अच्छा, 20 फरवरी से 5 मार्च के मध्य में हुआ था। तो इसके बारे में हमने बात करी। अन्य जो हमारे अभ्यास हुए हैं उसके लिए भी हम एक अलग से वीडियो लाएंगे, उसमें आपके सभी जितने भी अभ्यास हैं वो आपको क्लियर करा दिए जाएंगे। अच्छा, उसके बाद फिर बात करते हैं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री भगत सिंह कोश्यारी ने महाराष्ट्र के राज्यपाल के पद से इस्तीफा दे दिया है, वह किस जनपद के निवासी हैं? अच्छा, ध्यान दीजिएगा आप लोग, इससे पहले जो हमारे भगत सिंह हैं ये हमारे उत्तराखंड के दूसरे मुख्यमंत्री हैं जो हमारे मनोनीत आधार पर चुने गए थे। अच्छा, पहले कौन थे? तो पहले हमारे नित्यानंद स्वामी जी थे, दूसरे हमारे भगत सिंह कोश्यारी जी थे। अच्छा, भगत सिंह कोश्यारी जी को महाराष्ट्र के राज्यपाल के रूप में चुना गया था। अभी इनने महाराष्ट्र के राज्यपाल के पद से इस्तीफा दे दिया है। अच्छा, ये किस जनपद के निवासी हैं अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमारे बागेश्वर जनपद के निवासी हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में एनएफएससी के उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अच्छा, हाल ही में जो हमारे एनएफएससी है इसके जो उपाध्यक्ष हैं वो हमारे अनिल चंद्र पुनेड़ा जी को नियुक्त किया गया है। अच्छा, जो हमारे अनिल चंद्र पुनेड़ा जी हैं ये दोस्तों अभी हमारे मुख्य सूचना आयुक्त हैं। अच्छा, मुख्य सूचना आयुक्त हैं, इन्हीं को अभी एनएफएससी के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक हो गया। अच्छा, फिर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्तराखंड में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? अच्छा, जो हमारे उत्तराखंड में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का जो उद्घाटन किया गया दोस्तों ये हमारे हल्द्वानी में किया गया है। अच्छा, हल्द्वानी के कहाँ पर किया गया है? हल्द्वानी के काठगोदाम में किया गया। अच्छा, इसका जो शुभारंभ है वो हमारे राज्य के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा कराया गया है। ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद फिर बात करते हैं मुख्यमंत्री उत्थान और ज्ञानकोश योजना का शुभारंभ कब किया गया? अच्छा, मुख्यमंत्री उत्थान और ज्ञानकोश योजना का जो शुभारंभ है दोस्तों वो 20 farwari 2023 को करा गया है। अच्छा, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जो मुख्यमंत्री उत्थान और ज्ञान ज्ञानकोश योजना है ये हमारी 20 farwari 2023 से संबंधित है। अच्छा, फिर बात करेंगे उत्तराखंड में नकल विरोधी कानून कब लाया गया? अच्छा, उत्तराखंड में आप लोगों ने देखा होगा इससे पहले भर्तियों में बहुत ज़्यादा घोटाला हो रहा था। इससे पहले हमारे पटवारी लेखपाल की भर्ती में घोटाला हुआ, उससे पहले हमारे बीडीओ बीपीडीओ भर्ती में घोटाला हुआ। तो तमाम भर्ती घोटालों को नकल विरोधी कानून लाने के बाद इसमें सख्त सख्त रूप से कार्यवाही की जाने की एक अपील करी गई थी उत्तराखंड सरकार द्वारा। तो इसके लिए उत्तराखंड में नकल विरोधी कानून लाया गया जो हमारा पास कब हुआ था? 11 farwari 2023 को। अब दोस्तों ये नकल विरोधी कानून काम कर रहा है या नहीं कर रहा है वो अलग बात है, लेकिन इसके लिए अब एक क्वेश्चन जरूर बन जाएगा, क्योंकि उत्तराखंड सरकार ने नकल विरोधी कानून लागू किया है। तो ये कब लागू किया गया हमारा? ग्यारह फरवरी दो हज़ार तेईस को लागू किया गया। अच्छा, उसके बाद फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। भारत और नेपाल के मध्य बहने वाली नदी, ठीक हो गया, नदी पर गस्कू और मालघाट में दो अंतर्राष्ट्रीय झूला पुलों का उद्घाटन किया गया है। यह पुल किस नदी पर बना हुआ है? ठीक हो गया। अच्छा, भारत और नेपाल के मध्य बहने वाली नदी कौन सी है आप लोगों को अच्छे से पता होगा। अच्छा, भारत और नेपाल के मध्य में एक ही नदी बहती है, वो है काली नदी। ठीक हो गया। तो क्वेश्चन क्या पूछता है, भारत नेपाल के मध्य बहने वाली गस्कू और मालघाट में दो अंतर्राष्ट्रीय झूला पुलों का उद्घाटन किया गया है, यह पुल किस नदी पर बना हुआ है? तो ये पुल किस नदी पर बना है दोस्तों? ये हमारी काली नदी पर बना हुआ है। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। राज्य में कितने महिला सरपंचों को ओडीएफ प्लस मॉडल बनाने की दिशा में उत्कृष्ट कार्य व असाधारण योगदान देने हेतु स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 के लिए सम्मानित किया गया है? अच्छा, ये क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा। इससे पहले खुले में शौच मुक्त जो हमारा प्लस मॉडल बनाने के लिए दो जो हमारे महिला सरपंच थे, उन दो महिला सरपंचों को सम्मानित किया गया था। ये क्वेश्चन इससे पहले हमारे फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में बन चुका है। आप लोगों ने ध्यान दिया होगा फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में ये क्वेश्चन बना हुआ था। इसमें से बल्कि निकिता चौहान या फिर कविता देवी का मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, इनमें से इन दोनों में से एक महिला का नाम उसमें पूछा गया था। ठीक हो गया। तो देखिए इस क्वेश्चन को जरा गौर से देखिएगा, क्योंकि अभी वीडियो का जो क्वेश्चन पेपर बनेगा तो उसमें इस क्वेश्चन के आने के लगभग अधिकतर चांसेज हैं। देखिए राज्य में कितने महिला सरपंचों को ओडीएफ प्लस, अब देखिए ओडीएफ में बोले कहने का मतलब है कि खुले में शौच मुक्त के लिए ओडीएफ प्लस मॉडल बनाने की दिशा में उत्कृष्ट कार्य व असाधारण योगदान देने हेतु स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 के लिए सम्मानित किया गया है। तो हमारे दो व्यक्ति हैं दोस्तों। अच्छा, ये दो व्यक्तियों में से जो हमारे कविता चौहान है, कविता चौहान का संबंध हमारा बागेश्वर जिले से है, और दूसरी जो हमारी निकिता चौहान है दोस्तों, निकिता चौहान का संबंध हमारा देहरादून जनपद से है। ठीक हो गया। कविता चौहान बागेश्वर से, निकिता चौहान हमारे कहाँ, कविता देवी बागेश्वर से और निकिता चौहान हमारी देहरादून से इनका संबंध है। अच्छा, तो दोस्तों हमने फरवरी माह के करंट अफेयर जितना भी हमारा बनता था हमने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के साथ शेयर किया है। अच्छा, इसके बाद अगर कोई क्वेश्चन ऐसे होंगे जो फरवरी माह के हमसे छूटे हैं तो वो क्वेश्चन भी हम आपके सामने लाने का प्रयास करेंगे। और इसके बाद हम मार्च और अप्रैल माह के जो करंट अफेयर्स हैं उसको भी जल्द ही अपने यूट्यूब चैनल पर डाल देंगे। आप लोग यूट्यूब चैनल पर विजिट करके हमारे करंट अफेयर की क्लास से जुड़ सकते हैं। करंट अफेयर की हमारे चैनल पर अलग से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप लोग प्लेलिस्ट पर जाके सारे वीडियो देख सकते हैं। अच्छा दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो एग्ज़ाम की दृष्टि से हेल्पफुल लगा हुआ हो तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट्स भी ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब शेयर करें। Thank you.